नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में, जहां आप पाते हैं दवाइयों से जुड़ी जानकारी और हेल्थ से जुड़ी जानकारी। दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं, एक सिरप हमारे पास है, डाबर कंपनी की है दोस्तों। ये ये दोस्तों सिरप है हमारे पास जूड़ी ताप। इस video में हम इस जूड़ी ताप सिरप के बारे में बताएंगे आपको कि कैसे आपको इस उपयोग करना है इस सिरप को और किस चीज़ में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है, और क्या सावधानियां आप रखनी चाहिए इसको इस्तेमाल करते समय। दोस्तों my self Dharmendra pharmacist, मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं और इस चैनल पे आपको दवाइयों से जुड़ी जानकारी देता रहता हूं। तो चलिए आज बात कर लेते हैं दोस्तों जूड़ी ताप सिरप के बारे में। दोस्तों ये जो जूड़ी ताप सिरप है, ये जैसा कि हमने आपको बताया कि इसको डाबर कंपनी बनाती है, जो कि एक बहुत ही फेमस कंपनी है। बात करें दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट के बारे में, तो दोस्तों इसमें काल मेघ पड़ा हुआ है। काल मेघ डाला गया है दोस्तों 300 सौ एम जी पंद्रह एम एल में, ठीक है। और दोस्तों ये सिरप जब आप मार्केट में ख़रीदने जाएंगे तो ये आपको 45 रुपए की मिलेगी और इसमें 30 एम एल सिरप होती है। दोस्तों बात करें इसके उपयोग के बारे में, तो दोस्तों जब कभी जड़ौआ बुखार आता है, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा मरीज को जाड़ा लगता है, ठंडक बहुत ज़्यादा लगती है, तो तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। मुख्य रूप से मलेरिया में इसका इस्तेमाल दोस्तों किया जाता है, ठीक है। मलेरिया अगर हो गई है किसी को तो इस सिरप का इस्तेमाल एक बार ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि इसका फ़ायदा बहुत अच्छा है। और ख़ास बात यह है इस सिरप की कि कम्प्लीटली आयुर्वेदिक है, इसलिए इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। बात करें कि आपको उपयोग कैसे करना है, तो दोस्तों एक से दो चम्मच, इस पर लिखा हुआ है कि एक से दो चम्मच आपको तकरीबन पाँच से दस एम एल लेनी है। आप इसे इस्तेमाल करने से पहले दोस्तों, ऐसी ये बहुत कड़वी होती है, बीटर टेस्ट इसका होता है, इसलिए आप इसे थोड़े से पानी में मिला लीजिए या फिर दूध में मिलाकर इसे पीजिए दोस्तों, काफ़ी फ़ायदेमंद ये सिरप है। और दोस्तों बात करें सावधानियों के बारे में, तो जिसको काल मेघ से किसी प्रकार की एलर्जी है या फिर जो इसमें अदर इंग्रेडिएंट पड़े हुए हैं, कुछ प्रिजर्वेटिव्स भी पड़े हुए हैं, जैसे कि सोडियम मेथिल पैराबेन पड़ी हुई है, सोडियम बेंजोएट है और पोटेशियम सॉर्बेट है, इससे किसी प्रकार की एलर्जी है तब इसका इस्तेमाल ना करें।
तो दोस्तों, होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आपने जाना आज juri tap syrup के बारे में, जो कि malaria के लिए बहुत ही कारगर दवाई है। दोस्तों, अगर किसी के malaria हो जाता है तो एक बार इसे ट्राई अवश्य करना। दोस्तों, इस दवाई का उपयोग करने से पहले अगर आप डॉक्टर की सलाह ले लेते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो ये video ख़त्म करते हैं यहीं पर, मिलते हैं आपसे अगली video में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।